हेलो फ्रेंट्स होप आपको आज का जो आनलेसिस निफ्टी बैंक का और डिक्सन आनलेसिस का जो ट्रेड था वो बहुत पसंद आया रहेगा क्योंकि अच्छा खासा आज देखोगे तो वहां पे सभी लोगों ने प्रॉफिट कमाया आज आज कितना कमाया क्या किया मुझे कमेंट करके बताना जो नए है पहले बार यह देख रहे है तो मैं आपको कहूंगा कि डिस्क्रिप्शन में वाट्सब्स की लिंक है जहां पे आप वाट्सब्स कम्यूनिटी हमारी जॉइन करके इंट्राडे आनलेसिस का देख सकते हैं उसको समझ सकते हैं और अगर आपको स्टॉक मार्केट सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बेल बटन को हिट करना ताके हर शाम मैं जब आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको जाए अब बहुत इंपोर्टेंट है कि यह जो मैं आनलेसिस आपको अब बताऊ होंगा that will be mostly applicable for morning trade यानि कि सुबह कहां से क्या होगा क्या नहीं होगा बट जब आप intraday करने जाते हैं तो कुछ specific intraday levels रहती है जिसमें हमें ध्यान देना पड़ता है और इसी लिए मैं कह रहा हूं कि description में जो WhatsApp community की link दी है उसे click करके आप intraday analysis जैसे आज bank nifty dixon का किया था व पिर देर किस बात कि हां एक बात भूल गया मैं अपने बारे में बताना भूल गया मेरा नाम तुशार भूने हर शाम में आता हूं nifty bank nifty का अनलिस लेकर है यस I am a SEBI registered equity research analyst बट मैं यहां पर आपको कुछ भी tipsy advisory नहीं दे रहा हूं whatever I am doing it's for educational purpose so बहुत सोच समझ के अपना hard- उसे सीख के सोच समझ के पूरे emotions को control करके trading करना फिर आये चलते हैं देखते हैं nifty क्या रहेगा bank nifty क्या रहेगा और कल expiry है तो कल बहुत fantastic मजा आने वाला है तो definitely आपको कहूंगा कि alert रहना community में बने रहना अब हम क्या करेंगे तो हम यहां पर nifty का detail में analysis करने देखेंगे और जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि पहले आपको बड़े time frame में analysis करना है और आज मैं हाथ से नहीं लिखूंगा मैं text करूंगा ताके आपको बहुत अच्छा सुनाई सिखा numbers याद रखने को आए अब यहां पर आप देखोगे न यह क्या हो गया है तो आज अब भी भी अगर आप देखोगे तो full body candle नहीं पाउंग हो गई है bearishness तो है but at the same time आप देखोगे मार्केट ने पूरा का पूरा एक full body red candle कुछ इस तरीके से कुछ इस तरीके से कुछ इस तरीके से नहीं फॉर्म किया है और यह अगर कल हमें कुछ इस तरीके से मार्केट दिखता है यह कैंडल कुछ इस तरीके से दिखती है 18,200 के आसपास close हो जाती है तो ही मैं कहूंगा कि यह अब मार्केट और नीचे गाज गिर सकता है कितना नीचे गिर सकता है तो अब मार्केट 18.050 तक जा सकता है बट यह मैं कब कहूंगा अगर कल कुछ इस तरीके से रेड कैंडल बनी अब पूरा का पूरा डिसकुशन हमारे यही चीज़ पे रहेगा कि क्या यह कल रेड कैंडल बनेगी नहीं बनेगी क्योंकि कल एक्सपाइरी है मार्केट कैसे रियाक करेगा और आप देख सकते हो बहुत अच्छा मुँ आने के चांसे से साओ और 120-130 पॉइंट के कल मुँ आने के लिए पॉसिबल है तो कल हमें डीटेल में जानना है कि क्या मार्केट नीचे गिरेगा अब मैंने आपको डेली में तो जो मार्केट ने आच अच्छा खासा रिस्पेक किया बहुत बढ़िया लाइक वाज़ा सूप बांस बैक या पुल बाक कल इतना बड़ा पॉल था उसके बाद में इतना बड़ा उपर चला गया यह सपोर्ट बहुत जादा तगड़ा है इतना तो हमें पता चला यानि कि यहा चला जाता है अब हमें क्या करना है हमें देखना है कि मार्केट उपर कब जाएगा तो इसका लॉजिक बहुत-बहुत सिंपल रहेगा अब आप देखोगे ना कल सुभे को अगर समझो मार्केट उपर भी चला गया तो भी 18337 यह मैं टेक्स्ट पे लिख देता हूं ताब कि आपको समझ में आए 18337 तक ही मैक्सिमम जा सकता है नमबर लोट कर लेना 18337 यानि कि मैं क्या कह रहा हूं कि कल जो अफ़ड मूं आएगी क्योंकि इतना बड़ा पावर्फुल सपोर्ट है राइट मैक्सिमम कहां तक लेके जा सकता है आपको 18337 तो अननेसेसरीली 18337 के बाद ज्यादा ट्रेड या ज्य चक्कर में मत पढ़ना अब आपको फ्रस्ट्रेशन भी आएगा रहे यार मैंने होल्ड किया रहता था तो अच्छा गया रहता था बट कुछ इशु नहीं है 18362 को जाके वापस जब नीचे आएगा ओके और अपके बाद जब उपर जाएगा ओके तब आप क्या करोगे य यह नमबर याद रखना तो पहला क्या है कि 18337 तक ही जा सकता है उसके बात क्या है तो आप देख लो 18 समझो आपने पकड़ लिया 18360 की पकड़ लो आपने एंट्री कर ली और कल के लिए मैं थोड़ा सा आपको सेफ रहने को कह रहा हूं 18383 का पहला टारगेट तो कि और एक और तो सेकेंठ टारगेट रहेगा तो आपके बार स्ट्रेट अवे ₹ 2 अबकर पर जाएगा यह जङा कर आप यह समया। व्हजांपर जाएगा पहला है न घट एक जानत के पहलत ज़्यादा है यह भी याद रखना कि ऊपर जाकि क्या होने वाला है, इसका भी आप effect देख लेना, ऊपर जाकि क्या होगा, ज्यादा से ज़्यादा 18337 वापिस नीचे आएगा, और आपके बार अगर नीचे गिरा, तो कहां तक गिर सकता है, गिरा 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 18120 तक, तो in morning book the profit frustration आ सकता है कि 18 360 तक चला गया मैंने क्यों नहीं यह किया बट जैसे ही trend line को test करेगा यह entry हो गया यह target 1 हो गया और यह target 2 हो गया only after retesting जो मैंने आपको detail में बताया और तब चाहिए तो आप 18 337 का stop loss लगा सकते हो अब नीचे के analysis देखेंगे नीचे ऐसा होना चाहिए ना कि यहां पर यह zone है यह इतने आसानी से market आपको तोड़ने नहीं देगा इतना buyers है इधर पर वापिस उचाल थेखेंगे तो कल ध्यान रखना अगर market इसके नजदिक open हो रहा है okay मैं यह zone भी बोल देता हूं समझो market ना 18 247 से लेके 18 285 के zone में open हो रहा है okay 18 18 247 285 तो confusion रहेगा and avoid downside trade okay क्यों मैं ऐसे कह रहा हूं याद रखना क्योंकि यह इतना ज्यादा bullishness है इधर कि वापिस आपको उठा के 18 337 तक लेके जाएगा बट एक ही चांस है जहां पे market straight away नीचे जाएगा जब market क्या होगा gap down होगा okay और straight away अगर आप देखोगे market कितना gap down होना चाहिए 18 230 तक gap down होना चाहिए control c control v 18 230 से जो gap down हो जाएगा वो 18 138 तक जा सकता है okay impossible लगता रहेगा आपको बट market ऐसे ही चलता है 18 230 okay entry okay 18 230 की entry होनी चाहिए और target कहां पे रहना चाहिए तो 18 लगभग 130 का आप target पकड़ सकते हो okay add the money का ही सोचना ज्यादा यह मत करना या आपको अगर डर लग रहा है कि means morning को इतनी डरनी की ज़रुरत नी है बट दिन बर में अगर आपको डर लग रहा है कि time decay हो जाएगा तो आप next इसका भी यह कर सकते हो 18 130 130 target okay इसके बाद mostly avoid करना क्योंकि इतने जल्दी जाएगा नहीं तो ऐसी अगर candle बन रही है straight away कैसे यह यहां से straight away for example यह zone को तोड़के इधर कहां तो भी candle बन रही है तो इस तरीके की राली या इस तरीके की राली आपको 18 130 तक लेके जा सकती है अब आपको सब लेवल्स के रिविजन करवाता हूं वापिस वन बाई वन देखो अगर मार्केट यही जोन में है 18 247 18 285 अर उपर जा रहा है ग्रीन कैंडल 15 मिनिट्स पे दिख रही है तो मैक्सिमम कहां पर 18 337 तक उके उसके बाद भले उपर गया पड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना अगर बुलिशनेस है तो उपर जाएगा 18 360 या 18 350 तक 18 337 का सपोर्ट लेगा वापिस जब उपर जाएगा 18 360 के तब आप एंट्री लोगे 337 का स्टॉप लॉस रखोगे 8383 का टार्गेट 1 और 8417 का टार्गेट 2 अब नीचे की लिए स्टोरी क्या है यहां पर जितना भी यह जोन में टाइम पास करेगा वापिस उपर जाने के चांसे से क्योंकि यहां पर बायर्स बैटे हैं तो स्ट्रेट आवे अगर गाप डाउन हो रहा है 18 230 की यहां पर कु सब्सक्राइब के पहले ओपन इंट्रेस्ट भी देख लेते हैं कि क्या ओपन इंट्रेस्ट हमारे यह जो कंसेप्ट है इसको सपोर्ट करेगा नहीं करेगा बहुत इंपोर्टेंट है जानना कि यह हो गया 25 में और यहां पर आप देखोगे न 18 2300 पर फिलाल कॉल्स है ओके 18 200 का स्ट्रॉंग सपोर्ट है तो 18 130 जाना थोड़ा सा पुल बैक तो जरूर आएका ओके तो अगर 18 130 के यहां पर दिख रहे हो तो और 18 sorry 18 230 के आसपास अगर आपको मार्केट गाप डाउन होते हुए दिख रहा है तो स्ट्रेट अवे 18 130 का टार्गेट मत लेना पहला प्रॉफिट बुकिंग 18 200 में थोड़ा सा कर देना और एक बार बुक हो गया फिर थोड़े के लिए यह टार्गेट अच्छिव करना हूं क्यूं मैं ऐसे कह रहा हूं कि यहां पे मुझे एक अच्छा कासा पुट दिख रहा है तो 18 200 के नीचे इतने आसानी से नहीं जाएगा 18 400 के ऊपर भी नहीं जाएगा तो डेफिनेटी मैंने जो सेकेंड टार्गेट यहां पे आपको दिया 18 417 के उसके ऊपर सोचना थोड़ा सा दिक्कत है अब 18 300 के यह डायरेक्शन में जाएगा या यह डायरेक्शन में यह सा मुश्किल हो रहा है क्योंकि एक्षुटी एक्वल कॉल्स और एक्वल पुट्स फॉर्म हो है तो आपको लगता रहेगा कि मार्केट में बेरिशनेस है बट अगर आप ओपन इंटरेस्स से देखोगे तो वैसे नहीं है दोनों जगा पे मार्केट घूमने के चांसे और आप देखोगे तो कितना मार्केट आज दिन बर में गिरा जादा नहीं गिरा हाट भी 0.034 और बैंक निफ्टी थोड़ी जादा गिरी तो कल उपर जाने के भी चांसे उतने ही है तो लेवल्स को ट्रेड करके ही जो कल ट्रेड करेगा मिन्स लेवल्स को देखके ही जो कल ट ट्रेड कर पाएगा एक बार बैंक निफ्टी का अनलेसिस करते हैं बैंक निफ्टी आइए देखते हैं यह हो गया बैंक निफ्टी ओके अब बैंक निफ्टी भी देखोगे ना अल्मोस्ट लाइक यह वाला जो यह वाला जो सपोट अब निफ्टी तो उपर के डारेक्शन में दिख रही है 15 मिनिट में बैंक निफ्टी नीचे के डारेक्शन में दिख रही है मैं यही कहूंगा कि बैंक निफ्टी अगर आप नीचे का सोच भी रहे हो तो दो टार्गेट बनेगा तार्गेट नोट कर सकते हो, एंट्री कहां पर बनेगी, तो 43, 650 के बाद मैं एक कही जगा पर पूरा का पूरा लिख देता हूँ, 43, 630, below BNF, put target 1, 43, 544, 43, 544, target 2, 43, 473, 43, 473, stop-loss क्या रहेगा, तो stop-loss रहेगा, 43, 840, stop-loss, 43, थोड़ा सा बड़ा है, बट, anyways, लाइक पिलाल अगर देखोगे, यही सही है, या फिर आपको अगर और fine-tuning करना है, तो आप 43, 750 भी रख सकते हैं, तो stop-loss 43, 750, तो यह हो गया, आपका नीचे का trade, enter, enter, 43, 630, below, okay, उपर का trade कैसे बनेगा, तो उपर यहां पे भी आप देखोगे न, तो सबसे पहले bank nifty को क्या करना है, तो trend line को break करना है, और मैं यही levels कहूंगा, 43, 900 के बाद ही bank nifty में long जाना, long, long only after 43, 9, यह वाला पाट 43, 900 में कहूंगा, long after 43, 900, target 1 क्या रहेगा, 44, target 1, 44 के, और क्यूंकि आप देखोगे, यहां से घूमने के chances बहुत जादा है, और target 2 definitely 44, 50 रहेगा, उसके बाद जोर से जो जाएगा, आप हैरान हो जाओगे, और stop loss क्या रहेगा, तो मैं second target नहीं लिख रहा हूं, और stop loss क्या रहेगा, तो stop loss मेरे हिसाब से आप देखोगे, तो 43, 850 का तो भी, 43, 830 का तो भी आपको फिलाल के लिए, आप intraday में और fine tuning कर सकते हो, stop loss 43, 830 का stop loss रखना है, थोड़ा सा bank newty यहाँ पे intraday देने के लिए दिक्कत है, कल morning का यह trade तो बन रहा है, but still I would request की एक बार group WhatsApp community में जॉइन करके levels confirm कर लेना, तो hope यह सभी चीज आपको याद आ रही है, या समझ में आ रही है, इंचे का trade कब देना है, उपर का trade कब लेना है, कौन से levels है, कौन सी entry price है, put करीदना है, call करीदना है, strike price पे ध्यान देना है, add the money ही रखोगे, morning में तो अच्छा है, यह रहा है, nifty का और वापस एक बार, इस बार फिलाल में आप देखोगे, तो जादा educational video नहीं बना रहा हूं, just pinpoint समझा रहा हूं, बत आगे जाके, definitely हम बहुत सारी टीप में discuss करेंगे, till the time, thanks a lot, and it was fantastic having you all of here, and hope आप कल happy trading, और अच्छा कासा market में पैसा कमाए, thanks a lot and see you tomorrow.